हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। स्वागत है आप सभी का delhi amritsar vande bharat express की अपडेट में। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको देश की राजधानी नई दिल्ली को पंजाब के अमृतसर से कनेक्ट करने वाली vande bharat express की एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट देने जा रहा हूं। दोस्तों प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी तीस दिसंबर को दिल्ली से अमृतसर के बीच में वंदे भारत की सेवा शुरू करने जा रहे हैं। भारतीय रेलवे की तरफ से श्री हरमंदिर साहिब गोल्डन टेम्पल के श्रद्धालुओं के लिए एक बहुत बड़ी सौगात होगी वंदे भारत ट्रेन। आज की वीडियो में इसके टाइम टेबल, स्टॉपेज और रूट और साथ ही में इसके इनॉग्रेशन डिटेल्स के ऊपर मैं आपके साथ बात करने वाला हूं। तो वीडियो को इससे पहले मैं शुरू करूं, अगर आप लोग चैनल पे पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो को अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों में वीडियो को शेयर कर दीजिए। चलिए बिना देरी किए शुरू करते हैं आज की अपनी इस अपडेट को। श्री हरमंदिर साहिब यानी गोल्डन टेम्पल, जिसे आप लोग गोल्डन टेम्पल के अलावा स्वर्ण मंदिर के नाम से भी जानते हैं, सबसे ज़्यादा मशहूर गुरुद्वारा है अमृतसर के अंदर, जो कि यहाँ पे सिखों के सबसे पवित्र आस्था के स्थल में से एक है। यानी काफ़ी श्रद्धालु हर साल यहाँ पे आते हैं। तो दोस्तों अमृतसर से दिल्ली की ये जो वंदे भारत ट्रेन की कनेक्टिविटी है ये श्रद्धालुओं के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि काफ़ी बेहतर कनेक्टिविटी मिलने वाली है। लगभग साढ़े पाँच घंटे में ही ये ट्रेन लगभग चार सौ पचास किलोमीटर के डिस्टेंस को कवर करने वाली है, दिल्ली से अमृतसर के डिस्टेंस को कवर करने वाली है। देखिए दिल्ली से अमृतसर के बीच में यहाँ पे जो vande bharat express है ये तीस दिसंबर को शुरू होने जा रही है। तीस दिसंबर को माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी यहाँ पे सिर्फ अमृतसर को ही नहीं बल्कि श्री माता वैष्णो देवी कटरा को और अयोध्या को भी वंदे भारत ट्रेन देने जा रहे हैं। हम बात करेंगे delhi amritsar vande bharat train की। देखिए दोस्तों दिल्ली से अमृतसर के बीच में चलने वाली वंदे भारत ट्रेन यहाँ पे नॉर्थन रेलवे के द्वारा ऑपरेट होगी और इसकी max permissible speed एक सौ तीस किलोमीटर पर आवर की रहेगी। दोस्तों देखिए टाइम टेबल की अगर मैं बात करूं तो ये delhi amritsar vande bharat express देश की राजधानी नई दिल्ली से सुबह साढ़े पाँच बजे निकलेगी और अमृतसर ग्यारह बजे पहुंच जाएगी। साढ़े पाँच घंटे का समय मुझे जहां तक लगता है होने वाला है। बाकी अभी कोई शेड्यूल रेलवे की तरफ से ऑफिशियली जारी नहीं किया गया है। ये जो शेड्यूल है ये यहाँ पे मीडिया रिपोर्ट के द्वारा बताया जा रहा है। और उसके बाद डेढ़ घंटे अमृतसर में रुकने के बाद साढ़े बारह बजे अमृतसर से वापसी में निकलेगी और नई दिल्ली पहुंच जाएगी शाम को छः बजे। देखिए दोस्तों यहाँ पे शताब्दी एक्सप्रेस जो चलती है वो ऑलमोस्ट छः घंटे का समय लेती है और यहाँ पे वंदे भारत ट्रेन शताब्दी से कम समय लेने वाली है, इतना तो पक्का है। लेकिन यहाँ पे ये जो शेड्यूल अभी मैंने आपको बताया है ये मेरे हिसाब से कंफर्म नहीं है, क्योंकि दोस्तों मेरे जो पर्सनल ओपिनियंस है वो मैं आपको बताता हूँ। तो मेरा ओपिनियन ये है कि यहाँ पे रेलवे को इसका टाइम टेबल एकदम ध्यान से प्रिपेयर करना चाहिए, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे ये जो वंदे भारत ट्रेन है ये सिर्फ चार सौ पचास किलोमीटर के डिस्टेंस को कवर करने वाली है। तो यहाँ पे लोगों को कोई दिक्कत ना हो अपने इस टाइम टेबल को लेके, और साथ ही में यहाँ पे रेलवे को जो पैसेंजर हैं वो भी भरपूर मिले। तो कुछ इस तरीके से टाइम टेबल प्रिपेयर होना चाहिए। और अभी दोस्तों कंफर्म नहीं है कि ये ट्रेन कहाँ से ओरिजिनेट होगी और कहाँ पर टर्मिनेट होगी, तो इसलिए मैं ऑफिशियल रिपोर्ट का इंतजार कर रहा हूँ, ना टाइम टेबल को अभी कंफर्म मान रहा हूँ। साथ ही में अभी इसका जो ट्रेन नंबर है वो भी प्रिपेयर होना है, साथ ही में इसका जो फेयर है यानी जो किराया है वो भी अभी प्रिपेयर होना है।
तो जैसे ही कोई जानकारी आती है मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूंगा। बाकी अभी जो इनॉग्रेशन की डिटेल्स है वो आपको बता देता हूं। देखिए, इनॉग्रेशन इसका तीस दिसंबर को होने वाला है और टेंटेटिव डेट है ये यहाँ पर रेलवे की तरफ से ही शेयर की गई है कि तीस दिसंबर को इनॉग्रेशन होगा। छः वंदे भारत ट्रेनें एक साथ लॉन्च की जाएंगी, जिसमें से एक delhi amritsar vande bharat train भी होगी। अगर आप लोग इसमें सफ़र करना चाहते हैं इनॉग्रेशन वाले दिन तो आप लोगों को इनॉग्रल पास चाहिए होगा। इनॉग्रल पास के लिए आप लोग नॉर्थर्न रेलवे के सी पी आर ओ से कॉन्टैक्ट करिए। बाकी दोस्तों मैं आज की वीडियो में इतना ही रखता हूँ। ये वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों में वीडियो को जरूर से शेयर कर दीजिए। चलिए आज की वीडियो में इतना ही रखते हैं। आपको ये वीडियो कैसी लगी आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा। आपके कुछ डाउट या क्वेरीज हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मैं आज की वीडियो में इतना ही रखता हूँ। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। मुझे इंस्टा पे फॉलो नहीं करते तो Insta I D rail lover Gulam है, वहाँ पे भी आके आप मुझे फॉलो या मैसेज कर सकते हैं। चलिए आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। जब तक के लिए दोस्तों आप लोग अपना ख्याल रखिएगा। जय हिंद and God bless you all.